जावा सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज का हमारा टॉपिक है encapsulation. Encapsulation क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जावा का encapsulation. सबसे पहले हम आपको बताएंगे what is encapsulation, full explanation मतलब इसका सिंटैक्स, एग्जांपल, प्रोग्राम, इसे यूज़ करने का पर्पस, फ़ायदा सब बताऊंगा, ठीक है। ये होता क्या है, encapsulation is a mechanism through which we can wrapping the data members and member methods of class in a single unit called encapsulation. अगर आप अपने क्लास के डेटा मेंबर और मेंबर मेथड को एक सिंगल यूनिट में रखना चाहते हैं तो आप क्या यूज़ करेंगे, आप यूज़ करेंगे encapsulation. इसमें क्या होता है, ये वही काम करता है, आपके एक ही क्लास के डेटा को उसी क्लास तक ये सीमित रखेगा। तो encapsulation परफॉर्म कराने से पहले आपको याद क्या रखना है, एकदम ध्यान से, declare the class variables as a private. Class का वेरिएबल आपको एकदम याद से प्राइवेट रखना है, तभी तो ये सिंगल यूनिट तक ही सीमित रहेगा। सेकंड बात, declare the class methods as a public. Method public रहेंगे ताकि हम इन वेरिएबल्स को एक्सेस कर सकें, ठीक है। तो एग्जाम्पल क्या होता है encapsulation को परफॉर्म कराने का, class is the best example of encapsulation, लेकिन उस क्लास का डेटा यानी वेरिएबल प्राइवेट होना चाहिए। तो यहाँ पे फिगर के थ्रू मैं आपको बताता हूँ इसका नेम encapsulation क्यों पड़ा। ये हो गया एक हमारा कैप्सूल, ठीक है, इसको आप कैप्सूल कंसिडर करो, जो हम खाते हैं, मेडिसिन दिया जाता है हमें। तो इस एक सिंगल कैप्सूल के अंदर ना बहुत सारा मेडिसिन होता है, बहुत सारा रॉ मटेरियल मेडिसिन का इस सिंगल कैप्सूल के अंदर होता है। अगर आप ध्यान से देखना, जिसमें दो कलर में कैप्सूल होता है, उसमें आपको दिखेगा बहुत सारा मटेरियल अंदर में। तो ये जो इस साइड का बहुत सारा मटेरियल है, इसको आप कंसीडर करो वेरिएबल, और इस तरह इस साइड के मटेरियल को आप कंसीडर करो हमारा मेथड। और ये जो पूरा कैप्सूल है ना, इसको आप कंसीडर कर लो पूरे कैप्सूल को क्लास। तो हम भी encapsulation में यही करते हैं, इसीलिए इसका नाम भी दिया गया है encapsulation. कैप्सूल यहीं से उठाया गया है ये वाला वर्ड encapsulation का, ठीक है। तो ये जो क्लास है, अगर इसका वेरिएबल और मेथड एक सिंगल यूनिट में ही रह जाए तो उसी को हम कहते हैं encapsulation. तो चलो बाकी की चीज़ें प्रोग्राम में डिस्कस करते हैं।
जैसा कि मैंने आपको बताया गाइस कि क्लास बेस्ट एग्जांपल होता है encapsulation का, तो हम कह सकते हैं जावा में हम जो भी क्लासेस बनाते हैं वो encapsulation का ही एग्जांपल होता है। तो अगर encapsulation का एग्जांपल दिखाना है तो हम कैसे दिखाएंगे यहाँ पे प्रोग्राम के ज़रिए, सिंपल है। सबसे पहले मान लो हमने एक ए नाम का क्लास बनाया। अब इस क्लास के अंदर अगर मैं लिखूं प्राइवेट इंट और मैंने एक वेरिएबल बनाया वैल्यू नाम का, तो यहाँ पे देखो हमारा ये वैल्यू वेरिएबल प्राइवेट है, तो Encapsulation में आपका जो भी डेटा रहेगा वो प्राइवेट ही रहेगा, क्योंकि Encapsulation कॉम्बिनेशन होता है डेटा हाइडिंग और एब्स्ट्रैक्शन का। तो डेटा हाइडिंग हमने कर दिया है, इसी को हम कहते हैं डेटा हाइडिंग, ठीक है। अभी आप कहोगे कि एब्स्ट्रैक्शन कहाँ गया, तो एब्स्ट्रैक्शन का कोड अब हम लिखने वाले हैं, ठीक है। इसी कोड के थ्रू जो अभी हम लिखने वाले हैं, हम इस प्राइवेट मेंबर को भी इस क्लास से बाहर से एक्सेस कर पाएंगे, इसकी वैल्यू को अपडेट कर पाएंगे, देख पाएंगे। तो उसके लिए हम मेथड बनाते हैं, क्योंकि मेथड ही एक ऐसा रास्ता होता है जो कि क्लास के मेंबर को एक्सेस करने का हमें परमिशन देता है। तो यहाँ पे एक मेथड होगा हमारा public void set value. Set value method का काम सिंपल सा होगा, हमारे इस वेरिएबल वैल्यू में हम जो भी वैल्यू सेट करेंगे ये सिर्फ उसी को करने के लिए हमें परमिशन देगा और हम उसी काम को इसके अंदर करेंगे। एक और मेथड हम बना लेते हैं, मैं लिख रहा हूँ पब्लिक इंट गेट वैल्यू। तो गाइस अभी आप सोचते होंगे कि इसका रिटर्न टाइप मैंने इंट क्यों दिया है, क्योंकि जो भी वैल्यू हम यहाँ पे सेट करेंगे सेट वैल्यू मेथड में, उस वैल्यू को हम यहाँ पे क्या करेंगे, गेट वैल्यू मेथड से रिटर्न करेंगे। तो हम जो भी वैल्यू रिटर्न करेंगे वो एक इंटीजर वैल्यू होगा, क्योंकि हमारा ये जो वेरिएबल वैल्यू है वो भी एक इंटीजर वेरिएबल ही है, तो इसी की वैल्यू को तो हमें रिटर्न करना है, इसीलिए यहाँ पे इंट है। और यहाँ पे हम एक्चुअल में वैल्यू को सेट करेंगे, कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करेंगे यहाँ से, इसीलिए इसका वॉइड हमने रखा है। इतना कोड लिखने के बाद अभी चलो एक अदर क्लास बनाते हैं और वहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएशन का काम करते हैं। सबसे पहले अपने क्लास का हम ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। ये ऑब्जेक्ट बन गया। अगर मान लो यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट के थ्रू आर डॉट अपने वैल्यू वेरिएबल में एक वैल्यू सेट करूँ 100, मैंने सेट कर दिया, ठीक है, हो गया ये काम हमारा। अब मान लो इस वैल्यू को मुझे एक्सेस भी करना है, system dot out dot print. तो सबसे पहले हमने जो भी वैल्यू यहाँ पे वैल्यू वेरिएबल में सेट करा है, तो सेट वैल्यू मेथड में हम उस वैल्यू को सेट करेंगे, ठीक है। उसके लिए हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल एक्स बना रहे। एक्स वेरिएबल क्या करेगा, जो भी वैल्यू हम वहाँ पे वेरिएबल में अपने डाले हैं उस वैल्यू को हम सेट मेथड के थ्रू एक्स में लाएंगे और एक्स से हम अपने वेरिएबल वैल्यू में उसे स्टोर कर देंगे। अब वैल्यू को हमें एक्सेस करना है, तो वैल्यू को एक्सेस करने के लिए हमारे पास गेट वैल्यू मेथड है। तो ये वैल्यू तभी हम एक्सेस कर पाएंगे जब इस वैल्यू को हम यहाँ से रिटर्न करेंगे। तो रिटर्न हमें वैल्यू ही करना होगा, इसीलिए इसका रिटर्न टाइप इंटीजर था। तो इस मेथड को वैल्यू जब हम कॉल करेंगे तो ये एग्जीक्यूट होगा, तभी ये वैल्यू रिटर्न करेगा। तो ये वैल्यू वहीं से रिटर्न करेगा जहाँ हम इसे कॉल करेंगे जहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसको कॉल कर लेते हैं आर डॉट। फिलहाल तो हम इसी रिजल्ट को डिस्प्ले करा के आपको दिखाते हैं वैल्यू प्रिंट हो रहा है कि नहीं, ठीक है। ये कोड देख लो, सिंपल सा अभी तक इतना ही कोड मैंने लिखा है। इसे सेव कर लेते हैं। क्लास का name B Java C B dot Java. तो यहाँ पे देखो एक एरर आ गया है, यहाँ पे दो एरर आया है। क्यों? लाइन नंबर 21 पे, क्योंकि 21 में हमने वैल्यू वेरिएबल को यूज़ किया है, तो उसके लिए बोल रहा है कि वैल्यू वेरिएबल प्राइवेट है क्लास ए में, आप उसे यूज़ नहीं कर सकते क्लास के बाहर। और 22 में भी बोल रहा है क्योंकि हम उसे प्रिंट करने की कोशिश कर रहे हैं, फिर से सेम एरर, ये प्राइवेट है, आप प्रिंट भी नहीं कर सकते। तो अब ये क्वेश्चन ये आता है कि ये हमें प्राइवेट ही रखना है क्योंकि हम Encapsulation परफॉर्म करा रहे हैं, और मुझे इसे क्लास के बाहर से एक्सेस भी करना है, इसमें वैल्यू सेट भी करना है और वैल्यू को गेट भी करना है, यानी वैल्यू को रिसीव भी करना है। फिर हम कैसे करेंगे? अगर मान लो ये पब्लिक होता ना तो कोई एरर नहीं आता, हमें रिजल्ट मिल जाता, ठीक है। लेकिन ये प्राइवेट है क्योंकि हम Encapsulation में हैं और हम प्राइवेट ही रखेंगे और हम आपको एक्सेस करके दिखाएंगे इन दोनों मेथड का यूज करके। अभी इनका काम होगा। तो ये जो मेथड हमने यूज करा है ना, ये काम कर रहे हैं हमारा डेटा एब्स्ट्रैक्शन का, और Encapsulation में दोनों होता है, डेटा हाइडिंग, डेटा एब्स्ट्रैक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपको सिंपल लिखना है सेट वैल्यू मेथड, उसके बाद यहाँ पे आपको लिख देना है गेट, और यहाँ पे हमारा स्पेलिंग होगा कैपिटल वी, ठीक है। इतना अगर आप लिखेंगे ना तो आपका अभी जो मेथड है वो एग्जीक्यूट करेगा। तो यहाँ पे पैरेंथेसिस लगाएंगे क्योंकि हम मेथड को कॉल करने जा रहे हैं जो हमने क्लास में लिखा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है, मैं आपको बताता हूँ। अभी जैसे आर डॉट सेट वैल्यू हमने लिखा ना, तो ये सेट वैल्यू मेथड कॉल होगा और जो 100 वैल्यू हमने यहाँ से पास किया है एक्स में रिसीव होगा, ये एक्स वैल्यू वेरिएबल में ट्रांसफर कर देगा। उसके बाद हमने गेट वैल्यू मेथड को यहाँ पे कॉल किया है तो गेट वैल्यू मेथड एग्जीक्यूट करेगा। ये क्या करेगा, जो भी वैल्यू हमने यहाँ पे सेट करा था, यहाँ पे मान लो 100 आ चुका है हमारे वैल्यू वेरिएबल में, तो जो भी वैल्यू 100 इसमें रिसीव हुआ है उस वैल्यू को अभी ये गेट वैल्यू मेथड रिटर्न करेगा। तो ये वैल्यू जब रिटर्न करेगा ना तो ये वहीं रिटर्न करेगा जहां से हमने इसे कॉल करा है। तो कॉल यहीं पे किए और यहीं पे प्रिंट कर दिए हैं, तो ये वैल्यू डिस्प्ले कर देगा। रिजल्ट दिखाते हैं, अभी कोई एरर नहीं आएगा। याद रखिएगा डेटा मेंबर अभी भी हमारा प्राइवेट ही है, ठीक है, फिर भी हम एक्सेस कर पा रहे हैं। ये देखो, इसका एक ही रीजन है, ये हमारा गेट वैल्यू और सेट वैल्यू मेथड।
इसका यूज करके हम वैल्यू को देख भी सकते हैं और ना सिर्फ वैल्यू को देख सकते हैं बल्कि वैल्यू को सेट कर सकते हैं और चाहें तो वैल्यू को अपडेट भी कर सकते हैं। मान लो यहाँ पे मैं इंक्रीमेंट कर दूंगा ना तो वैल्यू तो अपडेट हो गया, ठीक है। तो अभी देखिएगा वैल्यू एक इंक्रीज होके प्रिंट होगा। ये देखो यहाँ पे एक इंक्रीज होके वैल्यू प्रिंट हुआ है। तो ये मेथड बनाने का वही पर्पस था। मान लो ये हमारा एक सॉफ्टवेयर है लॉगिन का, यूज़र आईडी और पासवर्ड मांगेगा जब आप लॉगिन हो गए, तो ये मान लो हमारा यूज़र आईडी है, ठीक है। ये आपने डाला तो आपको बस यूज़र आईडी का बॉक्स दिखेगा, उस बॉक्स का कोडिंग क्या है वो नहीं दिखेगा, तो कोडिंग ये है, ये हाइड है, ठीक है। उसके बाद आप जब एंटर मतलब फाइनल बटन पे क्लिक करोगे तब ये मेथड एग्जीक्यूट करेगा गेट वैल्यू, तो आपको रिजल्ट मिलेगा। अगर आप वैलिड पर्सन होंगे तो साइन इन हो जाएंगे, नहीं होंगे तो नहीं हो पाएंगे। तो वही हमारा वैल्यूड वेरिएबल हमने यूज़ किया था, तो यहाँ पे वैल्यू हमें मिल गया। सिंपल सा, आपको सिर्फ बॉक्स दिखेगा, उसका कोडिंग नहीं दिखेगा, तो यहाँ पे भी वही काम हो रहा। ये सभी चीज़ें हाइड है, डेटा हाइडिंग और एब्स्ट्रैक्शन का कॉम्बिनेशन ही होता है Encapsulation. उम्मीद करते हैं प्रोग्राम समझ में आपको आ गया है। लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए।